हेलो वेल्कम बेक दोस्तों मैं आम है तरणु कुमाहत आप लोगा फिर से स्वागत है इस यूट्यूब चनल पर दोस्तों आज भी मैं आपके लेकर हूँ एक कमाल की ट्रिक जिसमें आपको बताऊंगा कि आप अपने PC की की स्पीड को जी हाँ आपने डेक्स्टॉप की स्पीड को किस तरीके से आप इंक्रीज कर सकते हैं जिससे कि आपको आपके वर्क में बहुत ही आसानी होगी आपका कंप्रीटर बहुत ही फास्ट हो जाएगा तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने मेरी पिसल तो दोस्तों जो में ट्रिक बतान जा रहा हूँ जिसकी मदद से आप अपने डेक्स्टॉप की स्पील्ड को बढ़ा सकते हैं बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है आपको कुछ नहीं करना से आपको अपनी विंडोस प्लस आर की की दबानी за all power लेगा यहां पर आपको टाइप करना है परसंट टैम्प सेंट इनको डिलीट कर दिजिए इनको डिलीट कर दीजिए बस देखिए अब दिए हो रहा है तो यहां पर इसको यह एवे टिक करके कर दीजिए करने के बाद कुछ यह कि बचेगा तो इसकी बाद विंडूस प्लस र दबाना थे लिखना थाइप करना थे एंप्र टाइप करके आप पर प्रेस कर दिना है कर दिने के बाद यहां पर मैं इसको इसको कर दूगा इसकीप कर दिया है तो आपको आपको इसको क्लोस करने के बाद यहां पर आपको यह पर मागेगा तो आपको इसको कंटीनु कर देना है करने के बाद आपको इसकीप करने के बाद आपको इसको क्लोस कर देना और फिर से एक बार आपको विंडोस प्लस आर दबाना वहीं रन का इकन खुल जाएगा करने के बाद आपको इस बार यहां टाइप करना री से एंड करना इसको चीज़ देक्स टॉप के लिए आ पको यहां पर कंट्रॉ पलस दबा कर देना और इसको डिलीन उगाद घुरीच मार देना तो जैसे यहां चरुका है आपको delete कर दिया है अब तो इसको वापिस में close कर दूगा close करने के बाद recycle bin में जाकर clear all कर दीजिए तो मैं empty recycle bin पर click कर दूगा तो अगर आप इनको पहले ही delete कर तो time shift plus delete कर देंगे तो ये वापिस recycle bin के अंदर नहीं जाएगा तो ये ती हमारी आज की ट्रिक तो दोस्तो मुझे hoppe आपको मेरी ट्रिक और वीडियो पत्षंद अज़िए अगर आपको मीरी ट्रिक और वीडियो पत्षंद आए तो इस वीडियो को like किजिए, comment किजए और अपने दोस्तों के शेर करना ना भूलिएगा क्योंकि मैं इसी तरीके की ट्रिक्स औंड टिप्स की वीडियोज आपने लाता हूंगा इस चैनल पर तो इस चैनल को सब्सक्राइब किये भीना नहीं जाएगा तो चले मिलते हैं नेक्स वीडियो में